तो इस वक्त छत्तीसगढ़ में सभी जान रहे हैं कि माता कौशल्या की जन्मस्थली में माता कौशल्या का जन्मोत्सव मनाया जा रहा है। जन्मोत्सव में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, बहुत सारे सिंगर आ रहे हैं, लेकिन एक ऐसे खास सिंगर प्रदेश के नहीं, देश के नहीं, दुनिया के जाने माने, ना सिर्फ जिनकी कैलाश, जिनकी गायकी में कैलाश है, बल्कि उनके नाम में ही कैलाश है। तो रायपुर में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पद्मश्री कैलाश खेर जी। इस वक्त आप रायपुर में मौजूद हैं, एक खास आयोजन में आए हैं।
जी आपको मैं प्रणाम करता हूँ। बड़ी बोली कड़क है आपकी। क्या शुभ नाम?
स्वाति।
स्वाति, बहुत अच्छे। स्वाति एक नक्षत्र होता है जी। बहुत लोगों को हमारे यहाँ नामों का अब अर्थ नहीं पता होता कि नाम का मतलब क्या हुआ है, लेकिन हमारे भारत में ही बड़े-बड़े यथा नाम तथा याम ऐसे होता है। मतलब आप हजार बार यदि राम एक ऐसा नाम है, हजार बार ऐसे ही आप किसी को रट लें, बस राम राम, तो ऐसे ही आपकी जिह्वा पावन होती जाएगी। तो इस प्रकार के हमारे यहाँ नाम हैं, इसलिए हमारी भारत की जो संस्कृति है वो बड़ी समृद्ध है। ऐसे भारत को हम धन्य हैं, ऐसे भारत में जन्मे हैं। मैं नमन करता हूँ ऐसे भारत भूमि को, ऐसी पवित्र भूमि को। और आज हम भारत के एक ऐसे पावन खंड में हैं जिसका इन दिनों का नाम मान लीजिए कह सकते हैं छत्तीसगढ़ है, लेकिन भारत में ऐसे खंडों के नाम बदलते गए हैं। ये कौशल क्षेत्र है, कौशल राज्य इसको कहा जा सकता है। और कौशल राज्य के ही नाम पर भानुमंत की पुत्री भानुमति जब विवाह होकर चली गई राजा दशरथ के यहाँ, तब क्योंकि कौशल राज भी उनको दे दिया गया था दहेज में, तभी से उनका नाम कौशल्या हो गया था। और कौशल्या का माता कौशल्या महोत्सव यहाँ पर आयोजित हो रहा है, जिसके हम भी सहभागी हुए हैं।
जी बिल्कुल, इसीलिए मैंने कहा कि आपकी गादाम में ही कैलाश नहीं, आपकी गायकी में भी कैलाश है। तो वही मेरा अगला प्रश्न आपसे है कि बतौर संगीतकार जो है, जी बतौर
ये अंतिम कर लीजिए, या अगर अंतिम ना हो तो इसी में समेट दीजिए ना अंतिम को भी, एक के दो बना दीजिए, दो के एक बना।
<laughs> जी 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 बिल्कुल। जी। बतौर संगीतकार जब आप बात करते हैं तो समाज के प्रति आपका दायित्व, एक पहला प्रश्न मेरा, और दूसरा आप छत्तीसगढ़ की धरती पे आए हैं, हर जगह जाते हैं तो कहीं कहीं कुछ नई धुनें रचा कर आते हैं, यहाँ के लिए क्या है?
आज हम राम का गुणगान गाएंगे और हम सामान्यतः शिव को गाते हैं, आप भी जानते हैं, और लेकिन आज हम परमात्मा का विष्णु रूप का भी गुणगान गाएंगे, मेरे नारायण का। क्यों? क्योंकि मेरे दाता कहते हैं, सब देवताओं ने एक बार पूछा मेरे भोलेनाथ, मेरे महादेव से कि बाबा हम तो आपको भजते हैं, आपको जपते हैं, आप किनको मानते हैं, आप किनको ध्याते हैं? तो ये बैठे नारायण, ये हैं जिनको मैं मानता हूँ। तो तुझ में मुझ में है फ़र्क यही, मैं हर हूँ तू नारायण है। तो वैसे हरि और नारायण।
तो कैलाश खेर जी इस वक्त रायपुर में है, हरि और नारायण की बातें जो है वो हो रही हैं। कैमरा पर्सन गणेश के साथ स्वाति कौशिक, स्वराज एक्सप्रेस के लिए रायपुर।